आज हम लोग देखते हैं कोश्चन नंबर 41 प्रिवियस कियर पेपर का जो की 2023 का पेपर था उसमें मैस का कोश्चन नंबर 41 देखो एक स्विमिंग पूल की लंबाई 260 मीटर और चौडाई 140 मीटर है यदि इसमें 54,600 घंड मीटर पानी भरा जाता है तो पूल में पानी की सतह क के उचा ही कितनी है यानि इंग्लिस में भी एक कोश्चन देख लो लिखा गया है आज स्विमिंग पूल इस 260 मीटर लॉंग और 140 मीटर वाइड यहां पर क्या दिया गया हमको कोश्चन में हमें दिया गया है कि कोई हमारा एक पूल है यानि एक तालाब है और उसकी लेंथ दी गई है और उसकी ब्रेथ यानि लंबाई और चौड़ाई दी गई है तो हम लिख लेंगे भाई कि इसमें जो लेंथ दी गई है वो दिया गया है 260 मीटर का और जो ब्रेथ दी गई है इसकी चौड़ाई वो दी गई है 140 मीटर का क्या गया रहा हुचा ही बताओ यानि हमें हाइट बतानी यही तो दिया गया है अब दिया गया है इसकी देखो यहां पर दिया फिप्टी फोर थाउजंड सिक्संड़ क्यूबिक मीटर यारी चववन हजार छेसो घन मीटर और जब घन मीटर होता है तो इसका मतलब कि हमें आयतन दिया गिया है क्या दिया गिया है क्योदि घनाब का आयतन है अब अममें इतनी समय में और आयधन कितना दिया गया है हमें हमें दिया गया है 54600 बताओ बासमाज मैं बई मैंने हिंदी में यह फार्मूला के बाल लिखाई आपके लिए न खिर्मूला लिख दिया जाए बकी solution का तरीका वही रहेगा जैसा कि आप लोग करते हो अब यहाँ पर हमको length दी गई है 260 meter तो हम यहाँ पर रख लेंगे L की यहाँ पर 260 भी दिया गे 140 तो यहाँ पर हम रख लेंगे 140 यानी 140 height हमें निकालनी है is equals to 54,600 बताओ भई बात क्लियर हुई सभी को आप देखो और आसान कर लो इसको इधर यह multiply है इधर जाएगा तो divide यानी की गुड़ा है तो इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा तो as equals to हो जाएगा 54,600 upon 260 into 140 बताओ इतनी बास समझ में आगी सभी को आसान सा question था बिल्कुल भी परिसान नहीं होना कि इसमें हम कैसे लगाएगे बहुत ही आसान सा question है केवल हमें अगर formula पता होगा तो हम तुरंत लगा लेंगे अभी हम लोग आगे वो चीज़ें पढ़ेंगे लिकिन paper के बारे में जानना भी तो जरूरी है चलो भाई इतनी बास सभी को समझ में आगी इतने में अगर कोई दिक्कत हो तो बताओ अब केवल इसे करना क्या है हमें अब इसे करना केवल हमें simplify है अब simplify कैसे करोगे भी अगर आपको table आती होगी तब तो आप आसानी से कर लोगे अधरवाइज वैसे ही चलता रहेगा जैसा भी तक चलता आ रहा है चलो काट के देखो किसी से अगर हम 13 से कट करें इसको यहां चलो अच्छा है 7 से करो 7 2 जा 14 और 7 7 जा 49 7 8 जा 56 बताओ गरी सही है 26 3 जा 78 28 जानी 3 अपॉन 2 मीटर और 3 को 2 से डिवाइट कर लो 3 को अगर 2 से डिवाइट करो कि किता होगा 1.5 मीटर इसका करेक्ट आंसर होगा देखो आप्शन में है क्या बिल्कुल है बई आप्शन B जो है कि हमारा करेक्ट आंसर होगा बताओ पहले कोशन में कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ समझ में आगया सभी को आगे बढ़ें कोशन नंबर 42 पर चलो भई कोशन नंबर 42 देखो कोशन नंबर 42 क्या दिया गया कोशन नंबर 42 दिया गया है 33 मीटर लंबी 3.5 मीटर उची और 40 सेंटी मीटर मोटी एक दिवार बनाने में 22 सेंटी मीटर गुले 10 सेंटी मीटर गुले 7 सेंटी मीटर आयाम वाली इटे लगी है ठीक है यादि दिवार का एक बटे 10 हिस्सा रेट से बना है हमें भी वक्या बताना है अगर दस हिस्सा रेट यानि इसमें पूछ रहा है कितनी इते लगानी है अगर उस दिवार का एक बटे दस हिस्सा जो है वो रेट से बना है चलो इंग्रिस मीडियम के बच्चे देख लें यह लिखा जया है How many bricks of size 22 cm x 10 cm x 7 cm are required to construct a wall 33 m long 3.5 m high and 40 cm thick if sand used in the construction occupies 1 upon 10th part of the wall option देख लो option a 24,000 option b 25,000 option c 26,000 या option d 27,000 लगा पाओगे आप यह question बहुत ही ही easy सा question है इंदी में समझो चाता समझ में आएगा मैंने आपको इंग्लिस में बता कि देखो यह कह रहा है कोई दिवार है अब अगर दिवार का इससा देखो दिवार कैसे होती है भाई दिवार हमारी ऐसे करके ऐसे करके sorry मतलब कहने मदलब यह थोड़ा kya Strike से होता है भार मैं से एससे इटे लगी होती है कि पाता है समझ में तो इंटे लगी होती हैं तो यह कह रहा है कि 33 मिटर लंभी यानी 33 मिटर लंभी है त्री पॉइंट फाइब मीटर हाय यानि 35 मीटर उंची है और इसकी जो यह चौड़ाई है यह शुद्टी सेंटीमीटर की पता यह बात समझ मैं अच्छा इस ध्यान दिए यह लेंध मीटर में दी गई है प्रेथ मीटर में दीगें लेकिन इसकी जो मोटाई है ठीक है यह हा आगे जो ब्रिक लगी हुई है जो इट लगी हुई है ना वो भी उसका भी टाइमेंशन जो हो उसका भी मीजर्मेंट हमें दिया गया है किसमें सेंटीमीटर में तो हम करेंगे क्या हम सब कुछ हम सेंटीमीटर में बदल लेंगे ठीक है चलो तो अच्छा एक चीज यह जो न निकालते हैं देखो यह होता है volume of the wall volume of the wall upon volume of a brick इस यह बात आई समय दो हम आगर हमें इटों की संख्या निकालनी है इटों की संख्या तो हम करेंगे क्या हम भई दिवार का आयतन दिवार का आयतन बटे एक इट का आयतन अभी हम लोगों ने इसके पहले पढ़ा था घनाप का आयतन हम लोगों ने तो पढ़ा यह क्या होता है लंबाई गुले चोड़ाई गुले उचाई एल इन्टू बी इन्टू एच बस वाई सेम चीज है यहाँ पर आप यहाँ पर देखो इटे के बारे में पहले तो 33 मीटर है यह हो गया दिवार दिवार की देखो क्या देखी यह वाल की जो हमें डाइमेंशन दिए 33 3.5 मीटर और 40 सेंटी मीटर तो सबको सेंटी मीटर मदल लो 33 मीटर है तो 1 मीटर इस इक्वेश टू 1000 तो 33 मीटर इस इक्वेश टू कितना हो जाएगा 33,000 बताओ 1 meter is equals to sorry 100 cm 1 meter is equals to 100 cm तो 33 meter is equals to 33 100 cm फिर 3.5 तो 10 सम्मल्टिप्लाइ करोगे तो हो जाएगा 350 बता हुगाई और यह already 40 हमें दिया गया है चलो यह निकाल लिया अपन अभी हमें दिया गया है इट की डाइमेंशन तो यह 22 x 10 x 7 अब इसको सिंप्लिफाइ कर लो इस 0 से 0 कर लो 7 5 35 कर लो 11 22 और 11 30 यह कर लो बता हुगाई इतनी पास समझ में आई और यहां से 21 जा 22 24 यह 20 कर लो multiply कर लो और क्या यह हो गया 5 3 15 2 30 यह हो गया और कितने 0 है 1 2 3 1 2 3 मतलब 30,000 ब्रिक लगेंगे पूरी दिवार बनाने में अब कहोगे सर option में तो हाई नहीं लिकिन भाया एक चीज और भी तो देखो यह कह रहा है पूरे दिवार में एक बटा 10 हिस्सा रेत का बना है मतलब रेत हमें पाहन निकालना पड़ेगा न तो अगर यहां से हम रेत निकालें इसमें सैंड का अगर हम करें तो देखें सैंड कितना योज हुआ है तोटल दिवार जितनी भी ब्रिक लगी है न दिवार का एक बटे 10 हिस्सा अब एक चीज देखो पूरी दिवार का एक बटे 10 हिस्सा अब यहां पर इसमें पूरी दिवार इतनी लगी हुई है पूरी दिवार हमारी इतनी इटे बनी हुई है पूरी दिवार में अब पूरी दिवार का एक बटे 10 हिस्सा जो है वो सैंड है तो यहां से एक बटा 10 हिस्सा इसका निकाल दो तो यानि 3000 इटे इसमें से कम कर दो तो यानि इसमें से अगर हम 3000 इटे कम कर दें तो कितना हो जाएगा तो कुल इटे कितनी हो जाएगी टोटल ब्रिक्स कुल इटे यानि कि टोटल ब्रिक्स हमारी कितनी हो जाएगी भैया यहां से 30,000 माइनस 3000 कर दो और यह हो जाएगा हमारा 27,000 ग्रेक टोटल दिवार में लगी हुई है तेख लो 27,000 यानि कि टी आप्शन जो होगा यह हमारा विल्कुल करेक्ट होगा बताओ भई बात समझ मैं टोटल दिवार का वन अपॉंटन सेंड है मतलब टोटल दिवार में 30,000 इटे उसमें से 1 27,000 इसमें क्या लगी हुई है इसमें इटे लगी हुई है बताओ भई बात समझ मैं इतनी आसान कोश्चन था ना बहुत ही आसान कोश्चन बद थोड़ा सा कर समझोगे ना तो आसानी से आपको चीज़े समझ में आ जाएंगी आगे बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 43 तेखो 43 क्या दिया गया हमें कोश्चन नमबर 43 दिया गया है कि एक आठ फलकों वाले एक आठ फलकों वाले पासे को जिसकी फलकों पर संख्याएं एक से आठ लिखी हुई हैं फेका गया तो सम संख्या प्राप्त होने की प्राइकता क्या है इंग्लिस में देख लो भई यह दिख what is the probability of getting an even number यानि अगर कोई मानलो हमाँ पास कोई डाइस है और उसमें लिखा गया है यह पूछ रहा है इसको अगर एक बारहों फिक हैं तो इसमें से इवन नंबर आने की प्रविल्टी क्या होगी यही तो हमारे इवन नंबर है और कुल पाईडाम total outcomes कितने है इट है बता यह पास समझ मैं भाई यह इवन नंबर कितने बार आएंगे और कुल कितने नंबर है इसमें वो नीचे लिखोगे और कुल इसके result क्या हो सकते हैं कौन-कौन से 4 result हो सकते हैं 4 result तो उसे उपर लिखोगे और उसके बाद divide कर तो 4 1 जा 4 4 2 जा 8 यानि 1 upon 2 जो होगा ये correct answer होगा यानि कि A option इसता correct answer बता भई बासमझ में आई A option इसता correct बता वसमझ में आगया question question आसा question था और मुझे लगता है कि आपको समझ में आया भी होगा पिएरे बाद अगला question देखें चलो भई अगला question देखो देखो अगला question इसलिए मुझे इस तरह से आज question को दिखाना पड़ा ताकि यहाँ पर क्योंकि बड़े-बड़े question है और इनको solve करना भी जरूरी है तो भीना question के तो solve नहीं कर पाते देखो क्या दिया गया हमें दिया गया है question नमबर 44 एक सहर में junior cricket club के 50 सदस्यों की आयू नम लिखेता है ठीक है यानि the ages in years of 15 members of the junior cricket club in a town are given below चलो इतनी सारे हमें दी गई है 15 से 16 आयू के वर्गों का प्रिस्सत क्या है यह बताना है जानि कहने का मतलब total तो हमें दिये गया है 50 percent इस समय हम लोग पढ़ रहा है हाना total हमें क्या दिया गया है 50 कितना दिया जए 50 और यह 15 से 16 देखना तो देखना है 15 16 वाले कितने लोग हैं इसमें यह देखो तो यहां देखो ए वान टू त्री फॉर फाइव सिक्स इस लाइन में तो है नहीं सेवन एट फिर और देखो नाइन उसके बाद 10 11 12 13 14 15 16 17 अब देखो यहां पर total कितने 17 लोग हुए total कितने 17 हुए न काउंट एक बार फिर से करके चेक कर लो कि ही कितने 15 से 16 के बीच में देखो वान टू त्री फॉर फाइव सिक्स इस सेवन एट नाइन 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 टैन 11 12 13 14 15 16 17 18 देखो दुबारा से चक्किया तो 18 आया हाना तो मतलब टोटल जो 15 से 16 साल वाले हैं अगर हम कोश्चन नंबर कितना 44 टोटल 18 लोग हैं जो 15 16 साल वाले और कुल कितने हैं 50 अब कह रहा है इसका प्रतिसत क्या होगा मतलब इसको हमें किसमें चेंज करना है वाट परसेंट ऑफ मेंबर्स आर इन दफ 15 तू 16 एस ग्रूप तो ठीक भई यहां पर मैंने क्या बताया थै कि जब परसेंट में चेंज करना हो तो हंडेट से मल्टिप्लाई कर दो 51 जा 50 तू जा 100 तो 18 तू जा 36 परसेंट यानि कि टी ऑप्सन जो होगा यह बिलकुल करेक्ट होगा बताओ समझ में नहीं इतना बड़ा कोश्चन और देखो आंसर देखो इसका सोलिशन कितना चोटा सा बता परकोशिस करूंगा आपको एक बार फिर से जब दुबारा से हमसोल करें तो कम से कम दुबारा हमसोल कर फाहें चल आगे देखो अगला जो question दिया गया हमें यह दिया गया है question number 45 यानि कि 45 और यह दिया गया कि एक आयताकार question number 45 दिया गया है कि एक आयताकार plot का शेत्रफल 150 वर्ग मीटर है और परिमाब 50 मीटर है इस plot की लंबाई और चाड़ाई का अनुपाद क्या होगा फिर से देखो question लगा पाओगे आप the area of rectangular plot is 150 square meter and perimeter is 50 meter the ratio of its length to breath is अब बताओ इस question को solve कर सकते हो आप आसान question है क्या क्या दिया गया है यह देख लो हमें यह दिया गया इसका छेत्रफल तो माल लो एक आयताकार plot है तो को बा समझना माल लो एक आयताकार plot है उसकी length x of breath y है तो यहाँ पर question number यह हमारा 45 है चलो भई अब यह कह रहा है कि भई इसका जो छेत्रफल है यानि area 150 छेत्रफल क्या होता है भई यह आयत का छेत्रफल area of rectangle x into y चलो भई यह दिया गया है 150 meter बताओ यह बास समझ में आई 150 meter बताओ यह बास समझ में यह नहीं ना समझ में आप भी बता दो और इसका परिमाप यानि perimeter perimeter क्या होता है 2 into x plus y is equal to कितना दिया गया 50 meter आप कहरा भी यह x और y बताओ कितना होगा बताओ आप लगा सकते हो x और y कितना होगा देखो इस तरह के जब भी question मिले तो आप सबसे बढ़ना काम यह करो कि यहां से इसका quadratic equation माना लो दो गास समी करा आप कहतो यह तो answer पढ़े नहीं है चलो ह यहां 2 multiply है इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा divide 2 इधर multiply है इधर जाएगा divide तो इधर जाएगा 50 upon 2 तो कितना होगिया 2 2 4 2 5 10 यानि x plus y is equal to कितना होगिया हमारा 25 बताओ इतनी पास समझ भाई चलो इतनी पास समझ में आ गई सभी को आपकर दूसर इसके आगे कैसे देखो आप ऐसे भी दिमाग लगा सकते हो कि ऐसा कोई number सोच हो कि जिसको multiply करने पर 150 आए और plus करने पर 25 आए तो मैंने तो भाई सोच लिया 15 into 10 15 into 10 करो तो 15 10 जा 150 15 plus 10 करोगे तो 25 क्यानि x जो होगा वो 15 हो जाएगा और y जो होगा वो 10 हो जाएगा तो सर अगर ना सोच पाए तो क् इसके लिए एक काम यह करो अगर ना सोच पाओ तो उसके लिए एक काम यह करो कि यहां पर यह x plus y is equals to 150 दिया है तो यहां पर एक काम आप कर सकते हो कि आप y is equals to कर लो 25 और इसको इधर कर लो यह हो जाएगा माइनस x बताओ यह वा समझ मैं x को मैं इधर ट्रांस्वोच यह और हमें x y is equals to 150 दिया है तो हम करेंगे क्या भई x y की जगहां पर रख लो 25 माइनस x क्योंकि y की जगहां पर हम 25 माइनस x is equals to 150 तो यहां से x का 25 से multiply करो 25x x का x से multiply करो x square is equals to 150 यह बन गया हमारा अब इसको इधर ट्रांस्वोच कर लो ठीक है माइनस से उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा प्लस से उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा यह अल्रेडी 150 है इस equals to 0 कर लो हो गया गा मैंने आपको अल्टरनेट तरीका पहले ही बता दिया यह तुम्हें आपको solution बता रह हो यानि 150 का ऐसा गुलनखंड जिसको जोडने पर 25 आता हो तो पंद्रा दहा में सही है कि नहीं तो यानि 15 प्लस 10 करो एक्स प्लस 150 इक्वेस टू जीरो यह ता जिन मिडिल टाम स्प्लिट आता ना नहीं आता चलो भी यह भी बता देना कमेंट बॉक्स में इसके अलगा जब पढ़ाएंगे तो अलक्स हम बता देंगे तो यहां पर हो जाएगा एक्स इसक्वार माइनस 15 का एक्स से मल्टिप् 10x प्लस 150 इक्वेस टू जीरो इतनी बात आई समझ में अब यहां से इन दोनों में एक्स कॉमन है एक्स कॉमन ले लो तो बचेगा एक्स माइनस 15 इन दोनों में 10 कॉमन है तो यह हो जाएगा एक्स माइनस प्लस का मल्टिप्लाय माइनस 00 कैंसल तो यह हो गया 15 इस इक्वेस तो जीरो यानि X-15 अब common हो गया क्योंकि यहाँ पर भी यहाँ पर भी बचा कितना X-10 is equal to 0 बताओ यह बाद समझ मैं आप दोनों जब अलग-अलग 0 के मलब जब यह 0 के equal तो दोनों को अलग-अलग 0 के equal रख लो X-15 is equal to 0 तो X equals to हो गया हमारा 15 और X-10 is equal to 0 तो X equals to हो गया 10 बताओ इतनी बाद समझ मैं इस अभी को चलो इतने में अगर कोई दिक्का दोर बताओ हमने क्या मान रखी थी भई हमने length X मान रखी थी ना तो यानि length हमारी यह हो गई 15 बड़ा यह है तो अगर हमने length X मान रखी थी यहां सकते हो अगर हमारा length आ गया length हमने X मान रखी थी यह हो गया हमारा 15 और फिर अगर हमें Y निकालना हो तो यहीं पर Y X की Y is equal to 25 minus X की value आ यह 15 तो यह हो जाएगा 10 यानि यहां हो गया हमारा Y 10 हो गया question क्या था हमारा question था लंबाई चोड़ाई का अनपाथ बताओ ठीक है X और Y का रेशियो बताना है यह आगया हमारा X आगया 15 और Y आगया 10 इनका रेशियो यह अनपाथ बताना 5 2 जा 10 5 3 जा 15 यानि 3 upon 2 यानि X is to Y बताना तो यह हो जाएगा 3 is to 2 इसका correct answer option के हमारा A option जो है यह बिल्कुल correct होगा बता वही बात समझ वही वैसे alternate तरीका इसका best था जैसे हम लोगों ने यहाला किया था जहीं से हमारा answer 15 और 10 आ गया था alternate तरीका इसका सबसे बढ़िया था लेकिन अगर आप जैसे अगर आप question को solve कर रहे हो ना तो question को पूरा solution सिखो वह तो काम में मैं आपको ट्रिक्स आगे जब question करूंगा तो मैं आपको आगे की ट्रिक्स पताऊंगा ही कि कैसे आप question को solve कर पाऊगे ठीक है चलो यहां तक यह question आपको समझ में आ गया होगा अगला question देखो मेरे लाल अगला question देखो question नमबर 46 क्या दिया गया question number 46 यह क्या दिया गया है देखो चार обяз़ संख्या Meghan आ रोही क्रम में आ रोही क्रम मतलब बढते हुए हाना पहली तीन संख्याओं का गुलनफल 455 तथा आखरी तीन संख्याओं का गुड़नफल 1729 इन चार संख्याओं में सबसे बड़ी अभाज संख्या है इंगलिस में देखो क्या दिया गया है यह दिया गया फोर प्राइम नंबर्स आर इन असेंडिंग ओर्डर the product of the first three numbers is 455 and the product of the least three numbers is 1729 the greatest prime number amongst these four numbers is चलो भै बहुत बलिया बात कहिए इन्हों ने क्या बताया कि भाईवा यह बताओ कि अगर हमारा चार नंबर मलब चार अभाज स्था जिसेंग आ हैं मतलब प्राइम नंबर है माल लोग वो प्राइम नंबर के हैं हमारे A B C D और यह ऐसे ही असेंडिंग ओडर में है ठीक है पहले तीन का गुलनफल मतलब इन तीनों का A into B into C यह दिया गया इनका प्रोडक्ट 455 ठीक आखरी तीन संख्याओं का मतलब आखरी तीन संख्या यह हो हो गया 1729 सही है अब यह कह रहा है कि इन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या बताओ चलो ठीक है अभी देखो एक चीच कि यहां पर भी BC है यहां पर भी BC है तो हम करेंगा क्या इन दोनों को डिवाइट करा दो मतलब A into B into C upon B into C into D BC is equals to 455 upon 1729 यह बात समझ मागी सभी को अब इसको डिवाइट कराओगे तो यहां से देखो यहां पर भी B है यहां पर भी B है है कि नहीं सब जगाँ B है तो अगर दोनों जगाँ B है तो बैही कट कर दो यहां भी C है यहां भी C है तो इसको भी कट कर दो बताओ गई इतनी की बाह समझ मैं दोनों तरफ सी है अब बचा क्या हमारा ए अपाउन डी क्या बचा है ए अपाउन डी क्लियर है आप देखो इनको कट करो अब इसको अगर कट करोगे तो भाईया यह किस से कट होगा यह चीछ देखो अब देखो नाइन से कट करते हैं चलो 545510414 नहीं नाइन से तो नहीं कट रहा है यह